केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नज़र इलाज थानक शेत्र की है आपको बता दे कि घटना के वारे में बताया जा रहा है कि शुकरवार की शाम आठ साल की बच्ची अपने दर्वाजे पर खेल रही थी तबी आरोपी हरीलार प्रजापती बच्ची को बहला फुसला कर गाउं के बाहर धान के खेत में ले ज़ाकर उ मासूम बच्ची को इलाज के लिए जिलास्पताल में भरती कराया है आपको बता दे कि इस मौामने के करम में पुलिस को आरोपी हरीलार प्रजापती के सिहोरी कच्चार में चिपे होने की खबर मिली जिसके बाद एसोजी टीम और कोकराज पुलिस ने आरोपी के धड़ प पाइरिंग की जिसमें उसके आरोपी के पैर में गोली लगी है जिससे की हरीलार प्रजापती घायल हो गया है पुलिस ने उसे गिरफतार कर उप्चार के लिए जिलास्पताल में भरती कराया है वहीं एडिशनल स्पी समर बहादुर ने बताया कि शुकरवार की शाम कोकरा अजिस्तानक शेत्र में आठ साल की बच्ची से रेब की घटना घटित हुई थी घटना के बाद आरोपी खेतों की ओर भाग रहा था इस दौरान पुलिस ने उसकी मुड़ भेड हो गई